नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। जब हम ज्योतिषीय गणनाओं को नहीं समझ पाते या ज्योतिषीय गणनाओं पर विश्वास नहीं करते, तब अगर कोई घटना देश और दुनिया में घटती है तो हम आश्चर्यचकित हो जाते हैं, हम अचंभित रह जाते हैं कि यार ऐसा क्यों हुआ, इसके पीछे क्या प्रमुख कारण थे। बट जब आप ज्योतिषीय गणनाओं को समझ लेते हैं, जब आप ज्योतिषीय गणनाओं में उन घटनाओं के होने की पहले से ही कैलकुलेशन कर करके बैठे होते हैं और उसके बाद जब वो घटनाएं घटती हैं तो आप आश्चर्यचकित नहीं होते, आप पहले से ही सावधानी लेकर के चलने की कोशिश कर रहे होते हैं। कुछ इसी तरह की इक्वेशंस हमने देखी थी और हमने करी थी जब हम ग्रहण की कैलकुलेशन कर रहे थे। सूर्य ग्रहण के समय भी और चंद्र ग्रहण के समय भी मैंने आप सभी को बहुत क्लियर शब्दों में बताया था कि पानी की वजह से परेशानियां रहेंगी, पानी बड़ी तबाही लेकर के आएगा, इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं और पानी की वजह से पूरे विश्व में एक तरह से हाहाकार मचा हुआ है। 51 डेज का मैंने आपको कहा था कि सूर्य ग्रहण से इक्यावन दिन 51 डेज जो हैं वो काफी ज्यादा कहीं ना कहीं परेशानियां देने वाले रहेंगे, प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन वाले रहेंगे और बार-बार कोई ना कोई इक्वेशंस यहां पर देखने को मिलेंगी। इसके अलावा दूसरे ग्रहों की जब कैलकुलेशंस करी थी तब भी कहा था कि पानी तो परेशानी देगा ही देगा, अभी पानी की प्रलय रुकने वाली नहीं है। और इसके अलावा Rahu यहां पर अपना Rahu काल लेकर के चल रहा है, Rahu बहुत बड़े शिफ्ट पर यहां पर बैठा हुआ है और इस वजह से पूरा नाव नॉर्थ पोल और साउथ पोल में मेजर चेंजेस और मेजर क्लाइमेट चेंजेस यहां पर स्टेबल होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से मौसम में बदलाव और पानी की परेशानी देखने को मिलेंगी। ये बात भी मैंने आपको बहुत क्लियर शब्दों में एक्सप्लेन करी थी। आज दुनिया में हालात आप देख लीजिए, सूर्य ग्रहण के बाद अभी सिर्फ और सिर्फ 20 दिन निकले हैं, 20 डेज, और 20 दिन भी पूरे नहीं निकले हैं। इवन 8 तारीख को सूर्य ग्रहण था, अभी तो 23 तारीख हुई है। और इसी बीच में आप देखिए कि क्या कुछ घट रहा है और क्या कुछ घटनाएं हमें देखने को मिल रही हैं। दुबई में, सऊदी में अभी पानी की वजह से कितनी ज्यादा परेशानियां देखने को मिली, लोगों के घरों में पानी चला गया और वो अपने दैनिक जीवन को भी बहुत अच्छे से नहीं जी पा रहे। आज हालात इस तरह के देखने को मिल रहे हैं।
और अब वही पानी की परेशानियाँ यहाँ पर चेंज होकर के चीन की तरफ यहाँ पर टर्न कर गई है और चीन में भी बहुत बड़ी तबाही पानी की वजह से यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर आप सभी ने न्यूज़ नहीं देखी है तो न्यूज़ आप जाकर के देख लीजिए। एक बड़ा तूफान चीन के तटीय क्षेत्रों से टकराने वाला है और जिसकी वजह से चीन की सारी नदियाँ एक बहुत बड़े उफान पर चल रही है, खतरे के निशान से ऊपर चल रही है। एक हज़ार से ज़्यादा स्कूल्स बंद कर दिए गए हैं, लोगों को शिफ्ट किया जा रहा है और चीन में 75 इयर्स के बाद इतना भयंकर तूफान और इतनी भयंकर बाढ़ की संभावनाएँ देखी जा रही है। और कह मैंने जो न्यूज़ में सुना था कि 12 करोड़ से ज़्यादा लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं और इस वजह से ये बहुत बहुत खराब स्थिति यहाँ पर पैदा कर रहा है। एंड ये बात मैंने आपको पहले भी कही थी कि अभी जो मैंने 10 दिन का वीडियो बनाया था कि 18 तारीख से लेकर के 22 तारीख तक के बीच में समय काफ़ी ज़्यादा खराब है और इसमें भी 20, 21 और 22 तारीख को कुछ बड़ी घटनाएँ घटेंगी जो लंबे समय तक परेशान करते हुए रहेंगी और चीन की ये घटना लंबे समय तक परेशान करने वाली घटना में तब्दील होते हुए नजर आएगी। मतलब कि इस घटना के नुकसान से उबरने में समय लग जाएगा। इस तरह के योग यहाँ पर बहुत क्लियर तरीके से बन रहे हैं। अब सवाल ऐसे में आता है कि क्या भारत सेफ है और इसके अलावा क्या आने वाले समय में भी और कोई घटना घटेंगी या यहाँ पर चीजें अब थम जाएँगी? ये सवाल आप सभी के मन में भी आ रहा होगा, क्योंकि जब मैंने चीन की घटना देखी, मैंने चीन की घटना को जब न्यूज में देखा, तब मेरे मन में पहला सवाल यही था कि मौसम क्या खेल खेल रहा है, मौसम किस तरह से अपना खेल आगे बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है और क्या हम मौसम के इस खेल को समझ पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे हैं। एंड ट्रस्ट मी, मौसम अपना खेल बहुत चतुराई के साथ यहां पर खेल रहा है। देवगुरु बृहस्पति अभी शिफ्ट होंगे। मैंने संडे के LiveSession में भी कहा था, देवगुरु बृहस्पति शिफ्ट होंगे और एक मई को जब राशि परिवर्तन करेंगे, उसके बाद अगर कोई चक्रवाती तूफान आ जाए, उसके बाद अगर कोई बाढ़ और बारिश का माहौल बन जाए, तो ये मत सोचिएगा कि देवगुरु बृहस्पति की वजह से हो रहा है, क्योंकि वो इक्वेशन तो पहले ही बन चुकी हैं। और जब पहले ही बन चुकी है, मतलब कि मई के महीने में भी मौसम की ये परेशानी अभी बनी रहेगी। मई के महीने में भी मौसम परेशान करता हुआ नजर आएगा और कुछ प्राकृतिक घटनाएँ बड़े लेवल पर होते हुए नजर आएँगी मई के महीने में भी। इट मीन्स कि अप्रैल का महीना इसका अंत नहीं है, अप्रैल का महीना तो एक छोटी सी शुरुआत थी और अप्रैल के महीने में जो टेंडेंसीज हम देख रहे हैं, जो इंटेंसिटी ऑफ द इवेंट हम देख रहे हैं, ये धीरे-धीरे बढ़ती हुई इंटेंसिटी और इक्वेशंस यहाँ पर दिखा रही है। इस वजह से ये बोल पाना कोई बड़ी बात नहीं होगी कि अप्रैल के कंपैरिजन में मई में आने वाली घटनाओं का लेवल और ज्यादा हाई हो सकता है।
अभी बारिश, छोटे तूफान और बाढ़ की इक्वेशन यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो मई में भूकंप, चक्रवात, बड़े तूफान और मूसलाधार बारिश यहाँ पर देखने को मिल सकती है। इस तरह की योग बहुत ज्यादा बन रहे हैं। और मैंने पहले भी कहा था कि ये पानी फायदे वाला पानी नहीं है, ये पानी नुकसान वाला पानी है। इस पानी को आप किसी भी तरह से उपयोग में नहीं ले सकते, क्योंकि जो बाढ़ के बाद ज़मीन भी खराब होती है और बाढ़ के बाद पानी भी किसी काम में नहीं लिया जाता। इस वजह से ये इक्वेशंस और ज़्यादा खराब हो रही हैं। देवगुरु बृहस्पति जब राशि परिवर्तन करेंगे और अपने आप को स्टेबल करेंगे, उस समय से पहले पहले का जो समय है ये वेदर में काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन लेकर के आएगा और इस वजह से आग, पानी और स्पेस, आसमान, इनके बीच में काफी ज्यादा गहमा-गहमी देखने को मिलेंगी। कुछ बारिश के साथ-साथ हमें अभी तूफान की घटनाएँ, हवा तेज चलना और इसके साथ-साथ तेज आग का भड़कना, इसकी घटनाएँ भी हमें आने वाले समय में अभी देखने को मिल जाएँगी। और ये सारी चीजें ग्रहों के हिसाब से हो रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ग्रह अपना काम नहीं कर रहे। और इसीलिए जैसे मैंने कहा ना कि अगर आपको पहले से ही इक्वेशंस पता है तो वो आश्चर्य आपके साथ सामने नहीं आता, आप उतना ज़्यादा सरप्राइज नहीं होते कि यार ऐसा क्यों या इतने सारे लोगों को नुकसान क्यों हो रहा है, क्योंकि वो पहले ही तय है, वो पहले ही क्लियर है कि मास कैलकुलेशन में नुकसान होगा, बड़ी संख्या इससे प्रभावित होगी, 12 करोड़ लोग प्रभावित हो रहे हैं, इससे बड़ी संख्या क्या होगी। 6 लोगों की ऑलरेडी जान जा चुकी है और अभी ये नंबर और बढ़ेगा। तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा क्लियर है कि मौसम ने अपना काम शुरू कर दिया है, ग्रह अपना काम कर रहे हैं और आम आदमी सिर्फ और सिर्फ अपने आप को बचाने की कोशिश कर सकता है, सही रास्ते पर और सही तरीके से चल करके अपने आप को बैलेंस करने का प्रयास कर सकता है, क्योंकि अभी मई के महीने में ग्रहों का प्रभाव और ज़्यादा तेजी से बढ़ता हुआ नजर आएगा। जैसे ही मंगल और Rahu का योग बनेगा और मंगल और Rahu का अंगारक योग भी इस सारी परेशानियों को और ज़्यादा बढ़ाने का काम करेगा, प्राकृतिक आपदा को और ज़्यादा बढ़ाने का काम करेगा। अभी जो एक वॉर वाली सिचुएशन जो है वो कभी रुक रही है, कभी बढ़ रही है, कभी रुक रही है, कभी बढ़ रही है। एक जिग जैग ग्राफ जो बना हुआ है वो जिग जैग ग्राफ अभी दो तीन दिनों में फिर थोड़ा सा अग्रेसिव होता हुआ नजर आएगा। ये सारी चीजें हमें एक के बाद एक कंटिन्यूअसली देखने को मिल रही है। ग्राफ देख लीजिए, 18 तारीख से पहले मैंने 10 दिन का वीडियो बनाया था, एटीन्थ ऑफ अप्रैल से लेकर के ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल के बीच का समय कैसा जाएगा, और आज आप वो सारी घटनाएँ एक के बाद एक इस समय के दौरान में देखते हुए नजर आ रहे हैं। वो दिख रहा है कि माहौल खराब हो रहा है, दिख रहा है कि वेदर खराब हो रहा है, दिख रहा है कि चीजें जो है वो परेशान करने वाली देखने को मिल रही है, विस्फोटक घटनाएँ हो रही हैं, लोग एक दूसरे से थोड़े से विचलित होते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ प्रकृति अपना एक रौद्र रूप यहाँ पर दिखाते हुए नजर आ रही है। तो ऐसे परिस्थिति में एक दूसरे को सपोर्ट करना, एक दूसरे के साथ चलना और समय के साथ चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उम्मीद करूंगा कि आप भी मेरी बात को समझेंगे और अपने आप को ध्यान से रखने की कोशिश ज़रूर करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।